Hello everyone, welcome back to Yum Mantra. तो आज मैं जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है गोभी के पराठे की रेसिपी। आज ऐसी टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिससे गोभी के पराठे की स्टफिंग कभी बाहर नहीं निकलेगी, एकदम परफेक्ट बनेगा और बनाना भी बहुत आसान होगा। टेस्ट इसका बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होने वाला है, तो इसको ट्राई करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार रेसिपी को, जिसके लिए यहाँ मैंने लिया है डेढ़ कप आटा और अब मैं इसमें आधा चम्मच नमक डाल दूँगी और इसको एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एकदम स्मूथ डो बना के तैयार कर लेंगे। आटा हमें बहुत स्मूथ लगाना है। स्मूथ आटा लगाने से क्या होगा, जो पराठे हैं वो हमारे फटेंगे नहीं। आटे का स्मूथ डो लग के तैयार हो चुका है। अब इसी के साथ यहाँ मैं एक से दो चम्मच घी डाल के इसको एक से दो मिनट तक के लिए अच्छे से नीट कर लूँगी और इसका एकदम स्मूथ डो बना के तैयार कर लूँगी। ये देखिए आटे के स्मूथ डो लग के तैयार हो चुका है। अब मैं इसको ढक के पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए एक तरफ रख दूँगी। तब तक के लिए हम अपनी गोभी की फिलिंग की तैयारी कर लेते हैं। गोभी के पराठे बनाने के लिए यहाँ सबसे पहले हमें गोभी को कद्दूकस करना है, जिसके लिए यहाँ मैंने पहले से ही एक गोभी को कद्दूकस करके रख लिया है और इसका हम बिल्कुल पानी निचोड़ कर निकाल देंगे। अगर गोभी में पानी होगा तो जो पराठे हैं वो हमारे बनेंगे नहीं और जो स्टफिंग है वो प्रॉपर तरीके से फिल भी नहीं होगी। तो ध्यान रखिएगा कि जो गोभी है वो बिल्कुल ड्राई होनी चाहिए, बिल्कुल भी उसमें पानी नहीं होना चाहिए। तो अभी जैसे कि आप देख सकते हैं जो मैंने गोभी ली है ये बिल्कुल ड्राई है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब इसी के साथ मैं इसको एक बड़े बर्तन में पलट लूँगी। अब इसी के साथ यहाँ हम गोभी में ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक। उसी के साथ यहाँ मैंने ऐड की है बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक बारीक कटी हुई प्याज। और अब उसी के साथ हम यहाँ कुछ मसाले ऐड करेंगे, जहाँ मैंने ऐड किया है जीरा, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा Garam masala powder, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा Amchur Powder. थोड़ी सी अजवाइन ली है मैंने यहाँ पे, जिसको मैंने इस तरह से क्रश करके डाला है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, बट यहाँ हमने नमक ऐड नहीं किया है। नमक हमें तभी ऐड करना है जब हमें पराठे बनाने हो। अभी से अगर हम नमक ऐड करेंगे तो क्या होगा, जो गोभी है वो पानी छोड़ देगी। सभी मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसी के साथ यहाँ अब मैंने ऐड कर दिया है बारीक कटा हुआ धनिया। यहाँ मैंने थोड़ा धनिया की क्वांटिटी ज़्यादा रखी है क्योंकि धनिया का फ्लेवर जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। सभी को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी जैसे कि आप देख सकते हैं जो स्टफिंग है उसमें पानी नहीं है, ये एकदम खिली खिली है क्योंकि मैंने अभी तक यहाँ पे नमक ऐड नहीं किया है। अगर आपको मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में पराठे बनाने हैं तो आप रात को इस स्टेज तक स्टफिंग को बना के तैयार करके फ्रिज में रख सकते हैं। जब आपको मॉर्निंग में पराठे बनाने हो तब इसमें आप नमक ऐड कीजिए और आप पराठे बना सकते हैं।
तो अब इसी के साथ यहाँ हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है, बट यहाँ मैं अभी पराठे बनाने वाली हूँ तो मैं यहाँ इसमें ऐड करने वाली हूँ नमक। यहाँ मैंने नमक ऐड कर दिया है और अब मैं इसको भी अच्छे से एक बार मिक्स कर लूँगी। सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है। इसको अब हम एक तरफ रख देंगे। तब तक के लिए हम आटा चेक कर लेते हैं। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं, आटा भी जो है वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसको 1 से 2 मिनट तक के लिए नीट करेंगे और अब हम इसके छोटी-छोटी लोइयां बना के तैयार कर लेंगे। जो लोई है वो ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है, आप वैसे अपने अकॉर्डिंग भी बना सकते हैं। आपको जितना मोटा और बड़ा पराठा बनाना है आप उस अकॉर्डिंग बना सकते हैं, बट यहाँ मैंने नॉर्मल पराठे से थोड़ी सी बड़ी लोई बनाई है। और अब इसी के साथ हम अपने पराठे को बेलने की तैयारी करेंगे, जिसके लिए यहाँ मैंने चकले पे थोड़ा सा सूखा आटा ले लिया है। इसको मैं थोड़ा सा हल्का सा रोल कर लूँगी। स्टफिंग करने के लिए यहाँ हम पराठे को पूरा रोल नहीं करेंगे, यहाँ हमें सिर्फ आधा ही रोल करना है। इससे क्या होगा, जो स्टफिंग है वो बहुत ही अच्छे से इवनली पराठे में फिल होगी। अब मैं इसी के साथ यहाँ पराठे में दो चम्मच स्टफिंग फिल करूँगी। यहाँ मैंने स्टफिंग जो है उसकी जो क्वांटिटी है थोड़ी ज़्यादा ली है, जिससे कि जो पराठे का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपकी स्टफिंग की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है तो आप आराम से उसमें दो से ढाई चम्मच स्टफिंग कर सकते हैं, पराठा आपका बिल्कुल भी नहीं फटेगा। अब हम यहाँ सूखा आटा लगाएंगे और अब हम पराठे को अच्छे से रोल कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं जो पराठा है वो कितनी आसानी से बेलने में आ रहा है। अगर आपका पराठा कहीं पे भी थोड़ा सा चिपक रहा है या स्टफिंग बाहर आ रही है तो आप इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसको आसानी से बेल सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं जो पराठा है वो अच्छे से बेल चुका है। मैं आपको दिखा देती हूँ, बिल्कुल भी मोटा नहीं है, एकदम पतला पराठा बना है। इसी तरह से आपको भी बनाना है। तो अब यहाँ मैंने पहले से तवे को गर्म होने के लिए रख दिया था। तवा जो है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। अब मैं इस पर पराठा डाल दूंगी। जैसे हम नॉर्मल पराठा बनाते हैं इसी तरह से हमें इसको भी सेकना है। दोनों तरफ से हम पराठे को अच्छे से मीडियम फ्लेम पे पचा लेंगे। जैसे ही पराठा पच जाएगा उस पर अब हम घी लगा के इसको अच्छे से सेक लेंगे। पराठे को मैंने मीडियम फ्लेम पे ही सेका है, क्योंकि जो तेज़ गैस पे अगर हम सेकेंगे तो पराठा जल जाएगा और अंदर से भी नहीं सिकेगा। मीडियम फ्लेम पे पराठे को इस तरह से दबाते हुए सेकिए, पराठा बहुत अच्छे से सिकेगा, अंदर तक सिकेगा और बहुत अच्छा सा क्रिस्प भी बनेगा। ये देखिए इसी तरह से जो पराठा है वो सिक के तैयार हो चुका है। लग रहा है ना कितना ज़्यादा यम्मी। ये देखिए एकदम रेड, एकदम गोल्डन, एकदम क्रिस्पी सिका है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ये पराठे। आप इस विंटर्स के सीज़न में ये पराठे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गोभी के पराठे मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इसी तरह से हम बाकी के सभी पराठे बना के तैयार कर लेंगे।
ये देखिए, यहाँ मैंने सभी गोभी के पराठे बना के तैयार कर लिए हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ जो स्टफिंग है वो भी कितने ज़्यादा अच्छे से हुई है। ये देखिए, जो स्टफिंग है वो कितने ज़्यादा प्रॉपर तरीके से हुई है। आप इस तरीके से एक बार पराठे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस सीज़न में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। आप इस पराठे को किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, दही, चटनी, बटर, अचार, जिसके साथ आपको पसंद हो। आप लोग उस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।